Hello everyone, welcome back to your YouTube channel for creative studies. आज के डेट में IGNOU की तरफ से फिर से बड़ी अपडेट आ गई है। रिसेंटली कुछ मिनट पहले ही अपडेट आई है। आज के डेट में जो दो बड़ी अपडेट आई है, जैसे कि आप सभी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, Indira Gandhi national open university. आज के डेट में जो दो बड़ी अपडेट आई है, एक अपडेट आई है आपका जो है ना जून 2022 टर्मिन टर्मिन एग्जामिनेशन का रिजल्ट का जो है आज के डेट में नेक्स्ट अपडेट दे दी गई है। जैसा आप सभी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं आज के डेट में यहाँ पे जैसे कि आज का ट्वेंटी अक्टूबर ट्वेंटी आज के डेट में अपडेट है और नेक्स्ट अपडेट आज का आप, आपका रहेगा आज का, जैसे कि जून 2022 का जो है ना फिर से रिवोल्यूशन जिन्होंने जिस भी स्टूडेंट ने करवाया था, आज के डेट में रिवोल्यूशन जो है ना उनका रिजल्ट को फिर से अपडेट कर दी गई। आप सभी देख पा रहे हैं स्क्रीन पे मैं दिखा दे रहा हूँ। जैसे कि आप आज के डेट में रिवोल्यूशन जून 2022 न्यू वाला का इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आप सभी स्क्रीन पे देख सकते हैं, जैसे कि यहाँ 28 अक्टूबर आज के डेट है और मैं दोनों के दोनों सेशन को दोनों के दोनों जो है ना पोर्टल को मैं एक एक करके लॉगिन करके दिखाऊंगा। जैसे कि रिजल्ट अपडेट आई है या नहीं आई है। जैसे मैं एक दो स्टूडेंट का रिजल्ट के बारे में जो टर्मिनल एग्जामिनेशन का रिजल्ट के जो है ना उसका भी अपडेट दिखाऊंगा लॉगिन करके। उसके बाद आपका रिवोल्यूशन का भी मैं दिखाऊंगा लॉगिन करके कि आज के डेट में अपडेट आई हुई है या नहीं आई है। जैसे कि सबसे पहले मैं दिखा दे रहा हूँ जून 2022 टर्मिनेशन का रिजल्ट के बारे में, उसके बारे में उसके बाद रिवोल्यूशन के बारे में भी दिखाऊंगा। ओके, आप सभी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं जैसे कि ये term in exam result June 2022 आज के डेट में 28 अक्टूबर 2022 आज के डेट में जो अपडेट हुई है उसमें देखिए सबसे पहले करना क्या होता है, सबसे पहले आप अपना इनरोलमेंट नंबर डालिए, उसके बाद सबमिट कीजिए, आप आसानी तरीके से अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। इसका लिंक जो है ना मैं कॉपी करके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा और उस लिंक से जो है आप डायरेक्टली यहाँ पे आ सकते हैं। उसके बाद आप आसानी तरीके से अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं एक दो स्टूडेंट का रिजल्ट दिखा दे रहा हूँ लॉगिन करके, ताकि आपको समझ में आ जाए किस तरह से मार्क्स आ रहे हैं। उसके रिवोल्यूशन का भी मैं दिखाऊंगा। ओके, तो मैं एक, एक दो स्टूडेंट का लॉगिन करके दिखा दे रहा हूँ। जैसे कि देखिए आप, मैंने एक स्टूडेंट का लॉगिन कर लिया, आप सभी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। ये स्टूडेंट का जो है ना ये बीएजी प्रोग्राम की है। Okay, BAG programme, BAG programme में टोटल आठ सब्जेक्ट होते हैं, आप सभी को पता ही होगा। इसमें से सबसे पहले कौन करते हैं, कितने सब्जेक्ट का अपडेट हो चुकी है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, यानी कि आठ में से सात सब्जेक्ट का अपडेट हो चुकी है। ओनली एक सब्जेक्ट का बाकी है और इसका एक सब्जेक्ट बहुत ही जल्द अपडेट आ जाएगी। और आज के डेट में कौन कौन से सब्जेक्ट अपडेट हुई आप सभी यहाँ देख सकते हैं, सत्ताईस दस, उसके बाद यहाँ एक सत्ताईस दस, मतलब कि दो सब्जेक्ट का आज के डेट में अपडेट हुई है। देखिए आज ट्वेंटी एट है लेकिन यहाँ ट्वेंटी सेवन अब शो हो रही है, तो मैं इसके बारे में डिस्कस कर देता हूँ। इससे पहले लास्ट अपडेट जो है ट्वेंटी फाइव को थी, ट्वेंटी फाइव के बाद आपके ट्वेंटी एट तक कोई भी डेट हो सकती है। इस, ऐसा क्यों? क्योंकि उस दिन आपका कॉपी चेक हुई है, उसके बाद मार्क्स अपडेट हुआ है, लेकिन रिलीज किस डेट को हुई है, आज के डेट में। तो आज के डेट में ही अपडेट रिलीज हुई है और पब्लिश हुई है। तो यहाँ पे आपका इसका जो ना कल के डेट में ही कॉपी चेक होके इसमें मार्क्स जो है अपडेट कर दिया था और पब्लिश आज के डेट में हुई है। ठीक है, तो इस I hope कि ये क्लियर हो गया होगा। उसमें देखिए इसका आज के डेट में कौन कौन से सब्जेक्ट अपडेट, यहाँ एक है, एक यहाँ पे है। इसमें देखिए कौन सा है, B P A G one seventy one में फिफ्टी सेवन मार्क्स है। उसके बाद आज के डेट में यहाँ देखिए B P S C one forty six इसका सेवेंटी मार्क्स है, जो कि बहुत ही अच्छी मार्क्स है। IGNOU की तरफ से देखा जाए तो सेवेंटी परसेंट मार्क्स जो है बहुत ही अच्छी मार्क्स माने जाते हैं। तो इन्होंने बहुत ही अच्छे, देखिए इसका बहुत सारे लगभग सब्जेक्ट में बहुत अच्छी मार्क्स है, सेवेंटी प्लस तीन सब्जेक्ट में है, सिक्सटी प्लस दो में है, उसके बाद फिफ्टी प्लस दो में है, तो बहुत ही अच्छी मार्क्स है, इसका परसेंटेज भी बहुत अच्छी बन रही है। ओके, तो इसका, इसका एक सब्जेक्ट मतलब कि इसका टोटल सात सब्जेक्ट अपडेट हो चुकी है, एक सब्जेक्ट का बाकी है और एक सब्जेक्ट का बहुत ही जल्द अपडेट हो चुकी हो जाएगी। और मैं एक और स्टूडेंट का दिखा दे रहा हूँ ताकि आप सभी समझ पाओगे। जैसे कि मैंने दूसरे स्टूडेंट का लॉगिन कर लिया, इसका भी जो है बी प्रोग्राम के हैं, बी के टोटल आठ सब्जेक्ट होते हैं। आठ में से इसका पहले कौन कर लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, यानी कि आठ में से आठ सब्जेक्ट का अपडेट हो चुकी है, मतलब कि इसका और सब्जेक्ट का अपडेट हो चुकी है आज के डेट तक में। इसका आज के डेट में देखिए, आज का डेट में यहाँ पे ट्वेंटी सेवन दस, यानी ये आठवां महीना का था, अगस्त का ही है, ये दस अक्टूबर का है। तो आज के डेट में इसका अपडेट हुई B H I one forty one का फिफ्टी से फिफ्टी फोर मार्क्स आया हुआ है, तो बहुत अच्छी मार्क्स है। ओके, इसका और सब्जेक्ट का कंप्लीट हो चुकी है आज के डेट में, इसका देख सकते हैं, इसका सब्जेक्ट और सब्जेक्ट का हो चुकी है, इसका डिग्री कंप्लीट हो चुकी है। और एक मैं बात बता दे रहा हूँ ग्रेड कार्ड के बारे में, जैसे कि बहुत सारे स्टूडेंट बोलते हैं कि सर मेरा ग्रेड कार्ड में not completed हो रहा है, क्या आपको प्रॉब्लम है। इस स्टूडेंट का जिसका मैं दिखा दे रहा हूँ, इसका अगर असाइनमेंट के सबमिट कंप्लीट हो चुकी है और इसके बाद आज ये जो ना ये मार्क्स आज के डेट में अपडेट हुई है, इसका ग्रेड कार्ड के नेक्स्ट अपडेट में इसका मार्क्स ग्रेड कार्ड में शो हो जाएगी, उसके बाद कंप्लीटेड हो जाएगी। अगर इस स्टूडेंट का अगर प्रैक्टिकल सब्जेक्ट नहीं हो तो इसका ग्रेड मतलब डिग्री कंप्लीट हो चुकी है, और असाइनमेंट अगर अपडेट हो चुकी है तो इसका डिग्री कंप्लीट हो चुकी है। ओके, तो अगर किसी स्टूडेंट का अगर एक भी असाइनमेंट अपडेट नहीं हुई है तो और उसके बाद उस सब्जेक्ट में आपको कंप्लीट शो नहीं होगा। आपके कहने का मतलब यानी कि कहता है असाइनमेंट प्लस एग्जाम, अगर, अगर आपका प्रैक्टिकल सब्जेक्ट रहा तो आपके तीनों कंप्लीट होनी चाहिए, उसके बाद आपका कंप्लीट शो होगा, अदरवाइज नहीं होगी। ओके, तो ये बातें हैं, बहुत सारे स्टूडेंट का ये कंफ्यूजन थी, I hope कि आप सभी समझ गए होंगे। और मैं चलो ये दो स्टूडेंट का मैंने लॉगिन करके दिखा दिया, आपका एक एक करके समझा भी दिया। उसके बाद रिवोल्यूशन के बारे में बता देता हूँ। I hope कि और मेरे पास स्टूडेंट का लॉगिन इनरोलमेंट नंबर है, बट मैं दिखा अगर दिखाना स्टार्ट करूँगा तो बहुत बड़ा वीडियोज बन जाएगी, तो मैं ये दो स्टूडेंट का दिखाया, उसके बाद अब रेवोल्यूशन के बारे में भी दिखा दे रहा हूँ ताकि उसमें भी समझ आ जाए। जैसे कि देखिए री एवोल्यूशन का बारे में मैं इसमें दिखा दे रहा हूँ लॉगिन करके, यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप सभी देख सकते हैं, जैसे कि यहाँ न्यू वाला पे क्लिक करना है, जैसे जून वाला का हम लोग चेक करेंगे तो आज के डेट में यहाँ पे देख सकते हैं स्क्रीन पे, और मैं एक स्टूडेंट का दिखा दे रहा हूँ लॉगिन करके। सबसे पहले मैं इसका ओल्ड रिजल्ट दिखा दे रहा हूँ। देखिए आप सभी पहले याद रखिए आज ट्वेंटी है, उसमें पहले ओल्ड जो है ना ओल्ड का रिजल्ट दिखा दे रहा हूँ ताकि आप सभी समझ पाओ। जैसे कि देखिए ये स्टूडेंट बीएजी प्रोग्राम की ये भी हैं, इसका जो ना क्या हुआ था, इनका एक सब्जेक्ट में ये सेटिस्फाई नहीं थी। इसमें कौन सा, यहाँ देखिए B S O E one forty three, इसमें फोर्टी फोर, फोर्टी टू आया हुआ था और हंड्रेड में ये सेटिस्फाई नहीं था। तो आ, इसका डेट जो है देखिए चार को आया था, चार अक्टूबर को। उसके बाद इन्होंने रिवोल्यूशन री एवोल्यूशन करवा लिया, ठीक है। री एवोल्यूशन करवाने के बाद जो ना आज के डेट में इसका रिजल्ट अपडेट हुई है और मैं उसका दिखा दे रहा हूँ आप सभी। इसका ये स्क्रीनशॉट है, पुराना था, उसके बाद इस देख, देख लिया आप सभी B S O E one forty three, okay, इसमें फोर्टी टू मार्क्स आया हुआ था। उसका देखिए आप देखिए गाइज इसका स्क्रीनशॉट ही है और आज के डेट में आप सिर्फ देख सकते हैं अभी यहाँ मैंने लॉगिन करके स्क्रीनशॉट से मंगवाया था। ओके, तो और थोड़ा प्राइवेसी के कारण मैंने इनरोलमेंट नंबर इसमें हाइड कर लिया और लॉगिन करके नहीं दिखा पा रहा हूँ, आप सभी समझ सकते हैं। मैं जो बताने की प्रयास कर रहा हूँ वो समझिए आप, ठीक है। ओके, और आप सभी हम मेरे पे बिलीव मतलब बिलीव कर सकते हैं मेरे से। आज के डेट में ये अपडेट आई है, देखिए B S O E one forty three जैसे मैंने दिखाया था, इसका पहले था फोर्टी टू, इसमें फिफ्टी सेवन मार्क्स आया, मतलब कि इसका जो ना प्लस फिफ्टीन मार्क्स इसका इंक्रीज हुआ है। मतलब देखा जाए तो इसका जो ना इस रिवोल्यूशन करवाने का बेनिफिट्स इसको मिला है, यानी कहीं ना कहीं ये जो ना अपने आप में खुद में संतुष्ट है कि नहीं मेरा मार्क्स बढ़ना ही चाहिए, इनका बढ़ा भी। और आपका भी यदि रिवोल्यूशन करवाना चाहते हैं तो सबसे पहले खुद को पूछें कि आपका कॉपी मतलब आंसर राइटिंग आप किस टाइप से किए थे। अगर लगता है कि नहीं IGNOU मुझे सही तरीके से मार्क्स नहीं दिया तो आप ज़रूर से ज़रूर रिवोल्यूशन करवाएं। अगर लग कहीं ना कहीं डर लगता है कि नहीं मुझे ठीक है सही है मार्क्स दिया है ठीक है ठाक है, उसके बाद आप रिवोल्यूशन ना करवाएं, ठीक है। तो यही है, इन्होंने करवाया, इसका 50 मार्क्स बढ़ा है। आज के डेट में इसका नेक्स्ट अपडेट दे दी गई है, जो है ना रिवोल्यूशन का भी रिजल्ट आज के डेट में अपडेट हो गई है। तो आज के डेट में दो बड़ी अपडेट आई है, टर्म इन एग्जामिनेशन का और रेवोल्यूशन दोनों का जून 2022 का। तो आई होप कि आप सभी समझ गए होंगे। देखिए इसका रिजल्ट कितना जल्दी आ गया, 4 अक्टूबर का उसका रिजल्ट आया था और इन्होंने 5 से 6 तारीख को इन्होंने रिवोल्यूशन करवाया, उसके बाद आज के डेट में इसका अपडेट आ चुकी है, यानी 25 से 25 के आसपास, मतलब कि 24 से 25 दिन में इसका रिजल्ट रिवोल्यूशन का भी आ गया। तो ऐसे ही बहुत सारे स्टूडेंट का ऐसे ही होता, आप सभी इसके अंदाज़ा लगा सकते हैं रिवोल्यूशन का भी कितने दिन में अपडेट हो जाती है। तो इस तरह से आप अपना देख के आप सब कुछ अप्लाई कर सकते हैं। रिवोल्यूशन किस तरह से करना उसका भी जो है ना लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे, में दे दूंगा, तो आप सभी अगर सेटिस्फाई नहीं है तो आप भी जरूर अप्लाई कीजिए। और आज के डेट में ये बड़ी अपडेट था और आई होप कि आप सभी समझ गए होंगे जो मैं समझाने की प्रयास कर रहा हूँ। उसके बाद और आप सभी से एक नम्र निवेदन है, जो भी इस चैनल में पहली बार आए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आप सभी देख सकते हैं IGNOU की तरफ से जो भी तमाम नोटिफिकेशन तमाम अपडेट आती है तो आपको टाइम टू टाइम अपडेट दिया जाता है, और वो भी ऑथेंटिक और विद प्रूफ के साथ। तो आप सभी से बस यही निवेदन है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को हिट कर दें। और वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिएगा। अगर कोई भी डाउट हो IGNOU की तरफ किसी भी प्रकार के डाउट हो, डाउट अपना कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए थैंक यू।